So hi this is Prabhat Ranjan. आज की इस वीडियो रिव्यू कर रहे होंगे energize your mind, learn the art of mastering your thoughts, feelings and emotions by Gaur Gopal Das. तो सबसे पहले तो gaur gopal das जी हैं कौन? आपने कई बार इन्हें YouTube videos में, Instagram रील्स में देखा होगा। एक मॉडर्न मॉन्क है जो कि है तो एक मॉन्क, लेकिन आज के डेट में मॉडर्न प्रॉब्लम्स को मॉडर्न सॉल्यूशंस के साथ डील कर रहे होते हैं। दिमाग को कैसे शांत रखना है, अपने ब्रेन के साथ, अपने माइंड के साथ क्या इमोशंस हो गए, क्या आपके कुछ थॉट्स, एक्शंस, फीलिंग्स, इन सारी चीजों के साथ कैसे डील करना है और अपने ब्रेन पे कैसे कंट्रोल करना है और इसी के साथ अपने लाइफ को कैसे खूबसूरत करना है, स्पिरिचुअलिटी के साथ इस इन सारी चीजों को इस बुक में डील किया गया है। और बहुत ही एक लेमैन टर्म्स में, एक नॉर्मल भाषा में इस बुक को लिखा गया है, क्योंकि जितने भी हमारे इस प्रकार के सेल्फ हेल्प वाले बुक्स होते हैं, चाहे gaur gopal das जी लिखे या फिर कोई भी फॉरेन ऑथर्स भी इवन हो, बहुत सिंपल टर्म्स में लिखने की कोशिश करते हैं ताकि एक मास ऑडियंस तक पहुंच सके, सभी लोग समझ सके। और सभी लोग समझ सके तभी तो होगा जब एक सिंपल इंग्लिश में लिखा जाए, सिंपल टर्म्स में लिखा जाए। तो ऐसा नहीं आपको एक बहुत बड़ा फिलोसोफर होने की जरूरत है, नॉर्मल सा भाषा है हमारा लिखा हुआ। और अब बुक के अंदर देखते हैं क्या सारी चीजें हैं। तो सबसे पहले तो जैसे हम बुक के अंदर चलते हैं, हमें देखने को मिलता है कंटेंट्स। तो कंटेंट्स में देखिए सबसे पहला हमारा सेक्शन वन है। सेक्शन वन में है मी एंड माई माइंड, यानी कि हम खुद के बेटरमेंट के लिए अपने माइंड, अपने ब्रेन पे ऐसा क्या कुछ काम करें, किस प्रकार से हम अपने ब्रेन को ट्रेन करें कि इससे हमारा बेटरमेंट हो पाए और जो भी मतलब हमारे और हमारे ब्रेन के बीच का रिलेशन है। और सेक्शन टू में देख पा रहे हो like dealing with toxic behaviour, यानी कि यहाँ पर अदर्स का बिहेवियर और माई माइंड, यानी दूसरे लोग आपके माइंड के ऊपर किस प्रकार से इंपैक्ट कर रहे हैं, आपको कैसे डील करना चाहिए, ये सारी चीजें हमारे सेक्शन टू में दे रखी गई हैं। और सेक्शन थ्री में है me and the mind of others, जैसे कि डेवलपिंग एम्पैथी, यानी कि आप खुद ऐसा क्या कर सकते हो कि दूसरे लोगों के माइंड पे इंपैक्ट कर सको, दूसरे लोग अपने मेंटली आपसे कुछ इमोशन रिलेशन फील कर सके, कैसे एम्पैथाइज कर सकते हो लोगों को, कैसे एक सेंसिटिव कम्युनिकेशन कर सकते हैं लोगों के साथ, कैसे एक सेल्फलेस बिहेवियर डेवलप कर सकते हैं लोगों के साथ। और सेक्शन फोर है हमारा the universe and my mind, यानी कि we are a universe within a universe, आप खुद ही एक पूरे के पूरे ब्रह्मांड हो, अब इस ब्रह्मांड के अंदर आप खुद एक ब्रह्मांड हो। तो बस यही है कि आप खुद ही अपने आप में पूरा एक ब्रह्मांड हो। तो किस प्रकार से ऐसे हम रिलेशंस डेवलप करें, अपने ब्रेन पे कैसे कंट्रोल करें या फिर किस प्रकार से ट्रेन करें। आपको अपने लाइफ के सभी जवाब तो नहीं मिलेंगे इस बुक में, लेकिन एक एटीट्यूड डेवलप होगा, एक सोचने की, समझने की एक क्षमता आएगी किस प्रकार से किस राइट अप्रोच में हमें अपने ब्रेन को ट्रेन करना चाहिए ताकि आपके इमोशंस, आपके फीलिंग्स, आपके थॉट्स, आपके एक्शंस एक राइट डायरेक्शन में अलाइन हो और आप एक स्पिरिचुअलिटी के साथ सही डायरेक्शन में अपने लाइफ को जी सके, एक फ्रूटफुल, एक मीनिंगफुल, एक हैप्पी लाइफ स्पेंड कर सके।
तो अब अगर आपको ये बुक पसंद आ रहा हो बाय gaur gopal das जी, तो इस बुक का अमेजॉन लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और अब जिस किसी बुक का आपको रिव्यू वीडियो चाहिए, चाहे वो आपके एकेडमिक्स बुक हो, स्कूल के बुक्स हो, कॉम्पिटेटिव एग्जाम के बुक्स हो, या फिर आपके इस प्रकार के सेल्फ हेल्प वाले बुक्स हो, किसी भी बुक का आपको रिव्यू वीडियो चाहिए, कमेंट सेक्शन में सिर्फ और सिर्फ उस बुक का नाम लिखिए, आपके लिए जल्द से जल्द उस बुक की रिव्यू वीडियो लाने की कोशिश कर रहा हूं। आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब दिल खोल कर करिएगा, और अगर कुछ दिल की बातें, कुछ मन की बातें लिखकर बतानी हो या पूछनी हो तो कमेंट सेक्शन आप ही के लिए तो है। Thank you for watching this video. Goodbye, nice to wish you all the best for future. Enjoy your journey.